तो बच्चों, हमने एक टिपिकल CELL की बात की। चलिए अब उसके अंदर जो कोशिकांग है उनकी साइज क्या होगी उसको भी हम एक इमेजिन करते हैं, कल्पना के रूप में देखते हैं। तो यदि कोशिका का पैमाने के आधार पर प्रारूपिक चित्र बनाएंगे तो इसमें कोशिका एवं उसके कोशिकांगों का संबंध किस तरीके से होगा, तो देखते हैं। चलिए, कोशिका का व्यास, आप व्यास समझते हैं, है ना, एक, अ, जो इसकी, अ, ट-, मतलब एक इस, इसके एक हिस्से से टच करके यदि दूसरे हिस्से तक जा रहे हैं तो वो क्या है, उसका व्यास है। तो यदि इसका व्यास की बात करते हैं तो ये कितना है, मान लेते हैं 30 मीटर है। तो इसका केंद्रक कितना होगा, 6 मीटर होगा। यदि माइटोकॉन्ड्रिया देखें तो ये उससे और छोटा, यानी कि 1 मीटर। और यदि राइबोसोम की बात करें तो वो सिर्फ 1 सेंटीमीटर होगा। तो एक बिंदी के समान मान सकते हैं। तो इस तरीके से इसलिए हमें जो है ज़रूरी नहीं है कि हम, आ, पहली बात तो कोशिका को माइक्रोस्कोप में बहुत अच्छे से हम नहीं देख सकते हैं, तो कुछ ऑर्गेनल्स को देखने के लिए हमें, अ, जो है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप या और, अ, हाईली मैग्नीफाइड जो, अ, माइक्रोस्कोप होते हैं उसको देखने, उस, उसकी मदद की ज़रूरत पड़ती है, ताकि जो बहुत छोटे से छोटे ऑर्गेनल्स हैं, राइबोसोम, लाइसोसोम जैसे, उनको हम उसमें देखकर जो है उसका अध्ययन करते हैं। तो इस तरीके से ये देखा जाए तो ये अनुपात जिसकी हम बात कर रहे हैं ये अलग-अलग कोशिका में अलग-अलग भी हो सकता है। और ये जो हम बात कर रहे हैं एक पार-, प्रारूपिक कोशिका की यानी टिपिकल CELL की जो है, इसका जो ये चित्र है एक व्यवस्था का निरूपण मात्र ही है, मतलब एक चित्रण ही किया गया है कि ये ऐसा होता है। और जैसे हमने पहले बात की कि ज़रूरी नहीं है कि हर एक, अ, शरीर के में जो कोशिकाएं हैं वो किस तरीके के होंगी, उसमें कोशिकांग के संख्या कितनी होगी, होगी भी कि नहीं, ये भी डिपेंड करता है। तो सारे ऑर्गेनल्स एक कोशिका में होंगे ये ज़रूरी नहीं है। अब हम बात करते हैं कोशिका का संगठन यानी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ the CELL. तो जैसे देखते हैं कि कोशिका का जो ढांचा है वो बदलता रहता है। वो कोशिका के कई अंग जो हैं वो कोशिका की झिल्ली से यानी प्लाज्मा मेम्ब्रेन से बने होते हैं। जैसे कि हम, अ, बात करें कि, अ, एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम जिसको हम कहते हैं, एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम जो है इसको हम लोग इसका अध्ययन करेंगे। और इस एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में जो है जैसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है जिसको अंतःप्रद्रव्यी जालिका कहते हैं, गोल्जी बॉडी है, लाइसोसोम्स हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है। तो ये जिस, जिन, अ, ऑर्गेनल्स की हम बात कर रहे हैं तो ये किससे बने होते हैं, झिल्ली से बने होते हैं, प्लाज्मा झिल्ली जैसा है उसके उसी से बने रहते हैं। तो इन सबको जो है हम लोग एक सिस्टम के अंतर्गत अध्ययन करते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम कहते हैं। अब ये जो है आपस में कैसे एक दूसरे से संबंधित है, आप इस चित्र से समझ सकते हैं। आप जैसे ऊपर में देख रहे हैं केंद्रक झिल्ली है, केंद्रक झिल्ली किससे संबंधित है? अंतर्प्रद्रव्यी जालिका से, जिसको एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं। ये किससे संबंधित है आप देख रहे हो, कोशिका झिल्ली से। और फिर आप अंतर्प्रद्रव्यी जालिका को देख रहे हो, इसका कनेक्शन किससे है? गोल्जी बॉडी से है। गोल्जी बॉडी का संबंध किससे है? आप ऊपर देख रहे हो लाइसोसोम से है। तो इस तरीके से इनका आपस में क्या है, कनेक्शन है। अब इनके जो अंदर के जो पदार्थ हैं वो बाहर के जो कोशिका द्रव्य है उससे जो है वो थोड़ा ये अलग होते हैं। अब यदि ये बात की जाए कि ये जो आवागमन है, आ, आप देख रहे हो कि दोनों तरफ तीर है, इसका क्या मतलब होगा कि जैसे हम देख रहे हैं केंद्रक झिल्ली का जो भी द्रव्य पदार्थ है वो कहाँ आ सकता है? अंतर्प्रद्रव्य जालिका में आ सकता है। अंतर्प्रद्रव्य जालिका से कहाँ आ सकता है? कोशिका झिल्ली में आ सकता है। अगर उधर से हम देख रहे हैं तो लाइसोसोम से कहाँ आ जाएगा? गोल्जी बॉडी में आ जाएगा। गोल्जी बॉडी से कहाँ आ सकता है? अंतर्प्रद्रव्य जालिका में। और अंतर्प्रद्रव्य जालिका से दोनों तरफ आप देख रहे हो, या तो वो केंद्रक झिल्ली की तरफ भी जा सकता है या फिर नीचे जो है वो कोशिका झिल्ली तक भी आता है। तो क्योंकि ये आपस में इंटरकनेक्टेड है, अंतर संबंधित है, तो इनका जो पदार्थ है वो भी क्या होता है, एक्सचेंज होता है, दोनों तरफ जो है आवागमन होता है। तो चलिए यदि हम एक यहाँ पर क्वेश्चन दें कि आप कोई भी ऐसे तीन आवागमन के जो मार्ग हैं लिखिए जहाँ से पदार्थों का आवागमन होता है, तो आप निश्चित रूप से लिख पाएंगे।
6.4.1 कोशिका झिल्ली, सेल मेम्ब्रेन। क्रियाकलाप चार, कोशिका झिल्ली का अवलोकन। शक्कर का सांद्र घोल बनाएं, यानी दो चम्मच शक्कर आधे कप पानी में घोल लें। इस घोल की दो बूंदें रियो की पत्ती की निचली सतह की परत पर डालें। इसके लिए आप नई स्लाइड भी बना सकते हैं या पूर्व क्रियाकलाप में बनी स्लाइड का उपयोग भी कर सकते हैं। इस स्लाइड को पाँच मिनट के लिए रख दें, फिर इसे सूक्ष्मदर्शी से देखें। क्या गुलाबी रंग कोशिका के एक हिस्से में सिमट गया है? कोशिका के गुलाबी रंग वाले हिस्से की बाहरी सीमा ही कोशिका झिल्ली है। प्रारूपिक कोशिका में भी इसे देखने का प्रयास करें। यह बाह्य आवरण यानी कोशिका भित्ति से दूर हो गई है।
इस अवस्था को कोशिका द्रव्य कुंचन कहते हैं। कोशिका द्रव्य संकुचित कैसे हुआ होगा? इसका कारण कोशिका में से पानी निकल जाना है। मगर क्या यहाँ पानी की सांद्रता से जुड़ी हुई कोई प्रक्रिया चल रही है? सोचिए कि अगर कोशिका के बाहर पानी की सांद्रता कम हो, चीनी के सांद्र घोल में कोशिका द्रव्य से कम पानी है, तो ज़्यादा सांद्रता से कम सांद्रता की तरफ़ पानी का बहाव होगा। ऐसे ही जब सांद्रता के अंतर के कारण द्रव्यों का बहाव किसी झिल्ली के माध्यम से होता है तो उसे परासरण कहा जाता है। कोशिका झिल्ली कोशिका द्रव्य के आवागमन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। कोशिका झिल्ली की रचना इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी से ही देखी जा सकती है। यह मुख्य रूप से वसा एवं प्रोटीन की बनी होती है तथा यह लचीले स्वभाव की होती है। कोशिका झिल्ली कोशिका का आकार और उसकी सीमा का निर्धारण करती है तथा सुरक्षा का कार्य करती है। कोशिका झिल्ली से कोशिका के अंदर और बाहर के वातावरण में पदार्थों का चयनित रूप से आवागमन होता है, इसलिए इसे चयनात्मक पारगम्य झिल्ली कहते हैं। कोशिका झिल्ली चयनात्मक झिल्ली नहीं होती तो इसका कोशिका पर क्या प्रभाव पड़ता? क्या आप जानते हैं, प्रत्येक कोशिका झिल्ली पर ऐसे पहचान चिन्ह होते हैं जिनकी मदद से कोशिकाएँ एक दूसरे को पहचानती हैं। इसका सजीवों के जीवन में बहुत महत्व है, जैसे कि जंतुओं में शुरुआती परिवर्धन के समय नई-नई कोशिकाएँ बनती है और एक जगह से दूसरी जगह स्थानांतरित होती हैं। उस समय कोशिका झिल्ली के पहचान चिन्ह के आधार पर ही कोशिकाएँ एक दूसरे को पहचान लेती हैं। इस तरह से इनके बीच जुड़ाव बनता है और यही जुड़ाव ऊतकों तथा अंगों के बनने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसके अलावा सजीव के शरीर में यदि कोई बाहरी कोशिका आ जाए तो शरीर की कोशिकाएँ उसे अन्य विजातीय कोशिका के रूप में पहचान पाती हैं। क्रियाकलाप पाँच, अंडे की झिल्ली का अवलोकन। इस क्रियाकलाप के लिए हमें अंडा, सिरका, शक्कर का सांद्र घोल, बीकर, पानी की जरूरत पड़ेगी। अंडे को सिरके में चार से पाँच दिन तक रखें। समय-समय पर उसे घुमाते रहें, जिससे अंडे के ऊपर का कवच जो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है वह घुलकर हट जाए। इसके बाद अंडे के ऊपरी पतली झिल्ली दिखने लगेगी। यही कोशिका झिल्ली है। शक्कर का सांद्र घोल बीकर में लें। इस अंडे को बीकर में रख दें। लगभग 10 मिनट के बाद इसका अवलोकन करें। देखिए इस अंडे में क्या परिवर्तन हुआ। परिवर्तन का क्या कारण हो सकता है?
तो बच्चों, अब हम कोशिका के विभिन्न कोशिकांगों की बात करते हैं, उसको गहराई से जानने का प्रयास करते हैं कि उसकी संरचना क्या होती है और उसका कार्य क्या होता है। हर एक कोशिकांग की संरचना और कार्य में जो है वो विभिन्नता होती है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कोशिका झिल्ली। कोशिका झिल्ली जो है वो आ, हमने चित्र में जैसे देखा था कि जो चारों तरफ जो एक झिल्ली आप देख रहे हैं वो क्या कहलाती है, कोशिका झिल्ली या प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहलाती है। हमने एक एक्टिविटी की थी रियो की पत्ती का, आपने जैसे पहले वाले में हमने अवलोकन किया था कि रियो की पत्ती का उसका स्लाइड बनाया था और हमने उसको माइक्रोस्कोप में उसकी स्टडी की थी। अब यदि वही स्लाइड लेकर हम उस जो रियो की पत्ती है उसको चीनी के सांद्र घोल में यदि रख देते हैं कुछ समय के लिए, ये आप घर में भी कर सकते हैं। और जैसे आपने कोई पत्ती जो है वो सांद्र घोल बना लिया, चीनी का बना लिया या नमक का बना लिया, उसमें कोई सी भी पत्ती आप डाल दीजिए, आप उसको कुछ घंटों के बाद देखेंगे तो वो आपको कैसे दिखाई देगी, सिकुड़ी हुई दिखाई देगी। तो ऐसे ही जब हम रियो की पत्ती का यदि क्रियाकलाप करते हैं, उसका चीनी के सांद्र घोल में डालकर कुछ घंटों के बाद यदि हम उसको माइक्रोस्कोप में देखते हैं तो जो है वो कैसे दिखाई देगी, उसमें जो है एक वॉल जो है वो आ, मतलब एक भित्ति जो है वो अलग हो जाती है। ये इस तरह का आप चित्र जैसे देख रहे हैं वैसे दिखाई देता है। तो अंदर वाला जो है वो कोशिका झिल्ली है जो उससे कोशिका भित्ति से क्या हो जाती है, अलग हो जाती है। अभी मैंने जैसे आपको बात की कि यदि आप घर में भी यदि ये प्रयोग करते हैं, चीनी के सांद्र में यदि कोई पत्ती डालते हैं तो वहाँ क्या होता है, उस प्रोसेस को समझने का प्रयास करते हैं। दरअसल कोशिकाओं में क्या होता है, पानी होता है, आप जानते हैं। तो ये पानी जो है, चूँकि बाहर का जो माध्यम था वो चीनी का जो सांद्र घोल था वो क्या था, गाढ़ा था, वहाँ पानी की मात्रा कम थी। तो कोशिकाओं के अंदर जो कोशिका द्रव्य में जो पानी रहता है वो कहाँ जाता है, इस कोशिका झिल्ली से पार होकर वो कहाँ आ रहा है, बाहर के माध्यम में आ रहा है, यानी चीनी के घोल में वो आता है। तो यहाँ पर ये प्रोसेस क्या हो रही है कि सांद्रता में अंतर है, अंदर का सांद्र जो, जो सांद्रता है पानी की वो ज़्यादा है और बाहर जो है वो कम है। तो सांद्रता में अंतर होने के कारण पानी का बहाव कहाँ हुआ, ज़्यादा से कम की ओर होता है। तो ये एक विज्ञान की एक फिनोमेना है, यानी घटना है, जिसको परासरण कहते हैं, यानी ऑस्मोसिस कहते हैं। तो इस तरीके से ये यदि हम इसकी टर्मिनोलॉजी की बात करें तो ये जीव द्रव्य कुंचन कहलाता है, यानी प्लाज्मोलाइसिस कहलाता है। तो जो आप घर में भी एक्सपेरिमेंट करेंगे तो वहाँ भी यही प्रोसेस होती है कि वहाँ जो पानी है, पत्ती के अंदर का जो पानी है वो कहाँ आ जाता है, बाहर के माध्यम में आ जाता है। तो इस तरीके से पहले अब हम कोशिका झिल्ली की बात कर रहे हैं, तो कोशिका झिल्ली जो है वो किसकी बनी होती है, वसा और प्रोटीन की बनी होती है। इसके कुछ मॉडल जो हैं वो दिए थे, डेली एंड डेविडसन ने दिए थे, तो वो हम डेनियल एंड डेविडसन ने दिए थे, उसको हम लोग आगे की क्लासेस में पढ़ेंगे। अभी हम बेसिकली देखते हैं कि वो किससे बनी हुई है, वसा और प्रोटीन की बनी होती है। तो ये जो कोशिका झिल्ली है वो क्या करती है, किसी भी कोशिका का बाहरी आवरण है तो ये उसकी सीमा निर्धारित करती है, उसका एक निश्चित आकार भी बनाती है। तो इस तरीके से ये कोशिका झिल्ली जो है बेसिकली कहा जाए ये चयनात्मक होती है, इसको चयनात्मक पारगम्य झिल्ली भी कहते हैं। अब चयनात्मक से आप क्या समझ पा रहे हैं कि चयन करना। अभी जैसे हमने बात की कि कोशिका झिल्ली जो है वो क्या कर रही है, पदार्थों के आवागमन में उसकी जो है वो मदद, उसकी मदद से ही आवागमन हो रहा है पदार्थों का। तो अब कौन सा पदार्थ अंदर आएगा और कौन सा पदार्थ कोशिका के अंदर का बाहर जाएगा, ये कैसे डिसाइड करेंगे? तो ये कोशिका झिल्ली ही डिसाइड करती है, यानी जिसकी ज़रूरत रहती है वो कोशिका के अंदर आता है इस झिल्ली के माध्यम से, और जो नहीं है ज़रूरत वो इसी झिल्ली के द्वारा क्या होता है, बाहर जाता है। तो इस तरीके से ये चयन का काम करती है, इसलिए इसको चयनात्मक पारगम्य झिल्ली कहते हैं। जैसे झिल्लियाँ जो है और भी होती हैं, एक अपारगम्य झिल्ली होती है, एक अर्धपारगम्य झिल्ली होती है और एक पारगम्य झिल्ली होती है। तो अपारगम्य झिल्ली से आप क्या समझ रहे हैं कि जिसमें जो है विलायक और विलेय के अणुओं का क्या होगा, आवागमन नहीं होगा, यानी वहाँ पर जो मिलन है यानी प्रोसेस है वो वहाँ पर नहीं होगी। और यदि पारगम्य झिल्ली बोलें तो विलेय और विलायक, आप यहाँ जैसे हम कुछ पिक्चर के जरिए बता रहे हैं कि विलेय और विलायक का जब मतलब उसमें डिसाइडेड नहीं है, चयनात्मक प्रोसेस नहीं हो रही है, वो कोई भी है वो हो जा रहा है। लेकिन अर्धपारगम्य झिल्ली में क्या होता है, कुछ निश्चित रूप से चयनित जो है वो अणु ही क्या होते हैं, वो ही पा, पार हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हम कोशिका झिल्ली को चयनात्मक कह रहे हैं तो चयनात्मक का मतलब है कि ज़रूरत के हिसाब से ही, आवश्यकता के आधार पर ही अणु जो है वो कोशिका के अंदर आएंगे और जिनकी ज़रूरत नहीं है वो बाहर जाएंगे। तो ये चयनात्मक हो गई। अगर ये चयनात्मक नहीं होती तो ये क्या हो सकता था, आप इस पर सोचिएगा। और यदि हम इसके कार्यों की बात करते हैं तो आवागमन में ये मुख्य भूमिका इसकी रहती है और फिर सुरक्षा का काम भी जो है वो इसके ज़रिए ही होता है। अब हम दूसरे दूसरे कोशिकांग, कोशिका भित्ति की बात करते हैं, CELL वॉल की बात करते हैं। जैसे हमने पहले ही बात की कि ये CELL वॉल जो है किसी भी पादप कोशिका की अनूठी विशेषता है। अनूठी क्यों है? क्योंकि ये जो है एक उसको एक ढांचा प्रदान करती है, सुरक्षा प्रदान करती है और ये कठोर और मजबूत होती है, साथ ही छिद्रमय भी होती है। और मुख्यतः बात जो है ये CELL वॉल जो है वो किससे बनी होती है? सेलुलोज से बनी होती है। ऐसे आपने जो पहला चैप्टर है यानी जीवों का वर्गीकरण है, उसमें भी हमने बैक्टीरिया यानी मोनेरा किंगडम के में देखा था कि जो बैक्टीरिया होते हैं उनमें भी CELL वॉल होती है, लेकिन उनकी कोशिका भित्ति जो है वो अलग पदार्थों से बनी होती है। तो यदि आपको क्वेश्चन आता है कि पौधों की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है, तो ये किससे बनी होंगी? सेलुलोज से बनी होंगी। अब ये CELL वॉल जो है, जैसे हमने पिछली वाली एक्टिविटीज़ में माचिस की तीली का जो है कोशिका का अध्ययन किया था, तो उसमें पिक्चर आप देख रहे थे ऐसे दिखाई दे रहा था, होल होल आप देख रहे हो, छोटे छोटे गोल गोल हेक्सागोनल स्ट्रक्चर देख रहे हो। तो ये क्या है? ये असल में CELL वॉल ही है। कोशिका जब मृत हो जाती है तो वो इसी तरह की ही दिखाई देती है। ऐसे ही रॉबर्ट हुक ने भी क्या किया था, जब कॉर्क CELL में अध्ययन किया था माइक्रोस्कोप में, तो उनको भी ऐसे ही जैसे हम बात करते हैं ना मधुमक्खी के छत्ते के समान उस संरचना को देखा था, जिसको उन्होंने CELL नाम दिया था। तो असल में ये क्या था, कोशिका भित्ति ही थी। तो इस तरीके से ये कोशिका भित्ति जो है उच्च वर्गीय पौधों में आधारीय ढांचा बनाती है और मजबूती प्रदान करती है। और मुख्य बात जो है ये रोगाणुओं से, जो रोगाणुओं का संक्रमण होता है उससे भी ये पौधे की सुरक्षा करती है।
6.4.3 कोशिका द्रव्य साइटोप्लाज्म।
कोशिका झिल्ली से कोशिका द्रव्य की बाहरी सीमा तय होती है। किसी भी कोशिका में इस द्रव्य में ही कोशिका के अन्य अंग पाए जाते हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, लवक, अंतःप्रद्रव्यी जालिका, केंद्रक आदि। अर्थात कोशिका द्रव्य एक आधार द्रव्य है जिसमें संचित पदार्थ, स्रावी पदार्थ व अपशिष्ट पदार्थ आदि पाए जाते हैं। कोशिका द्रव्य में आमतौर पर पानी की मात्रा अधिक होती है।
अब हम कोशिका के कोशिका द्रव्य की बात करते हैं, जिसको साइटोप्लाज्म कहते हैं। तो आप जैसे ये पिक्चर में देख रहे हो कि कोशिका झिल्ली से लेकर केंद्रक जो है उनके बीच में एक द्रव्य रहता है। द्रव्य जो ये पारदर्शी होता है, चिपचिपा होता है और सेमी सॉलिड होता है। तो ये जो द्रव्य आप देख रहे हो इसको क्या कहते हैं हम, कोशिका द्रव्य कहते हैं और ये जो है साइटोप्लाज्म कहलाता है। इसमें क्या-क्या होता है, जल होगा, खनिज लवण होंगे, वसा हो सकता है, प्रोटीन हो सकता है, मिनरल्स हो सकते हैं। सबसे ज़्यादा मात्रा जो है इसमें हम जब बात करते हैं ना कि कोशिका में पानी ज़्यादा होता है, हमारे बॉडी में 70% होता है, तो कोशिका हमारी मुख्य इकाई क्या है, कोशिका है। और कोशिका में यदि बात करते हैं तो साइटोप्लाज्म में पानी की मात्रा जो है वो ज़्यादा होती है। और ये जो है इसका कार्य जो है वो क्या होगा, ये इसमें इसके साइटोप्लाज्म में स्रावी पदार्थ भी होते हैं, अपशिष्ट पदार्थ भी होते हैं, पानी की मात्रा ज़्यादा होती है। तो ये कोशिका द्रव्य है। फिर दूसरी बात करते हैं हम केंद्रक की। केंद्रक जो है इसको सबसे पहले जो है रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 में देखा था और रॉबर्ट ब्राउन ने ही इसका नाम जो है न्यूक्लियन दिया था, न्यूक्लियस जिसको कहते हैं। केंद्रक जो है कोशिका का नियंत्रण कक्ष होता है, जिसको कंट्रोलिंग रूम कहते हैं। तो पूरी जो कोशिका का जो नियंत्रण है वो ये केंद्रक ही करता है। अब केंद्रक को यदि हम ध्यान से देखते हैं तो इसमें धागे जैसी रचनाएं होती हैं जिसको क्रोमेटिन कहते हैं। अब ये क्रोमेटिन जो है वो अनुवांशिक पदार्थ से बने होते हैं जिसको डीएनए कहते हैं, यानी डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। आगे की कक्षाओं में आप इसका और भी डिटेल अध्ययन करेंगे। तो ये जो है क्रोमेटिन किससे बना हुआ है, डीएनए से बना हुआ है। अब जब विभाजन की बात आती है, कोशिका क्या होता है, कोशिका में विभाजन होता है। तो कोशिका जब विभाजित होती है तो उस समय ये जो क्रोमेटिन धागेनुमा रचना है वो छोटे-छोटे छड़ के रूप में, आप ये जैसे देख रहे हो छड़ के रूप में उसका आकार हो जाता है, मोटे और छोटे हो जाते हैं। जो पतले लंबे धागेनुमा रचना रहती है ना वो छोटी और मोटी हो जाती है। अब हम इसको गुणसूत्र कहते हैं।
अब गुणसूत्र की बात करें तो जैसे हम ह्यूमन बीइंग हैं, इसमें गुणसूत्रों की संख्या जब वो निश्चित होती है, जैसे हमारे में है एक कोशिका में 46 गुणसूत्र होंगे यानी क्रोमोसोम होंगे, हर एक जीव में अलग-अलग हो सकते हैं। और पूरी जाति जो है कहना चाहिए, जैसे हम मनुष्य की जाति है, सभी में कितने रहेंगे, 46 ही रहेंगे। यदि हम मंकी की बात करें तो उसमें अलग होगा, जो एप्स हैं जैसे गोरिल्ला वगैरह हैं उनकी बात करें तो उनमें अलग होगा, लेकिन वो जो पूरी जाति है, स्पीशीज़ है, उनमें एक ही नंबर होगा। तो ये उसकी विशेषता होती है। तो ये गुणसूत्र कहलाते हैं। अब जो हम ये कहते हैं कि हमारा जो लक्षण है वो हमारे माता-पिता से मिलता है, तो ये माता-पिता से जो है हम तक वो लक्षण पहुँचे कैसे? इन्हीं गुणसूत्रों के माध्यम से ही जो है ये लक्षण माता-पिता से उनकी संतति तक पहुँचते हैं।
क्या आप जानते हैं स्तनधारियों के लाल रक्त कोशिकाओं एवं पौधों के फ्लोएम ऊतक की एक प्रकार की कोशिकाओं में केंद्रक नहीं होते। असल में इनमें शुरुआत में तो केंद्रक होते हैं, मगर जल्दी ही नष्ट हो जाते हैं, जिससे पदार्थों के संवहन के लिए ज़्यादा से ज़्यादा स्थान उपलब्ध हो सके। केंद्रक में धागे जैसी रचना होती है, जिन्हें क्रोमेटिन कहते हैं। यह मुख्य रूप से अनुवांशिक पदार्थ के बने होते हैं। जैसे ही कोशिका विभाजन के लिए तैयार होती है, ये क्रोमेटिन छड़ों का रूप ले लेते हैं, तब इन्हें गुणसूत्र क्रोमोसोम कहते हैं। क्या आप जानते हैं एसिटाबुलेरिया का प्रयोग केंद्रक ही गुणों का निर्धारण करता है? इसका स्पष्ट प्रमाण सर्वप्रथम जर्मन जीव वैज्ञानिक जोकिम हेमरलिंग ने 1934 में एक समुद्री शैवाल एसिटाबुलेरिया पर प्रयोग कर बताया। यह समुद्री शैवाल एक कोशिकीय जीव है। इसके तीन भाग होते हैं, आधार, डंठल, टोपी। अलग-अलग जातियों में टोपी अलग-अलग आकार की होती है। किसी में उल्टे छाते के समान तो किसी में फूल के समान। टोपी काटने पर फिर से टोपी उग जाती है। हेमरलिंग ने फूल जैसी टोपी वाले शैवाल का केवल आधार लिया और फिर इस पर एक छाता जैसी टोपी वाले शैवाल का डंठल रोप दिया। इससे जो टोपी उगी वह छाते और फूल का मिला-जुला रूप थी। इसका मतलब यह हुआ कि आधार में उपस्थित कुछ पदार्थ और डंठल में मौजूद कुछ पदार्थ मिलकर इसका रूप तय कर रहे थे। हेमरलिंग ने इस टोपी को और भी काट दिया और अब की बार जो टोपी उगी वह फूलनुमा थी। मतलब अब इसका रूप पूरी तरह आधार पर निर्भर था, अर्थात आधार से निकला कोई पदार्थ टोपी का रूप तय करता है।
हेमरलिंग यह देख ही चुके थे कि इस शैवाल का केंद्रक आधार में होता है। कई प्रयोगों के आधार पर जीव वैज्ञानिक इस निष्कर्ष पर पहुँचे कि केंद्रक में उस जीव की हर प्रकार की कोशिका बनाने की जानकारी होती है। केंद्रक को कोशिका का नियंत्रण कक्ष क्यों कहा जाता है?
अगर हम इसके केंद्रक के संरचना की बात करें तो केंद्रक झिल्ली व केंद्रक के बीच जो आप ये जो झिल्ली देख रहे हो, ये केंद्रक झिल्ली कहलाती है। तो ये केंद्रक झिल्ली के बारे में आपने और भी पढ़ा होगा। पहला चैप्टर जो है जीवों का वर्गीकरण, इसके कारण ही आपने या, याद करिए, याद होगा कि इसकी उपस्थिति और अनुपस्थिति के आधार पर ही जो है जीवों को दो जगत में बांटा था, दो भागों में बांटा था, यानी एक प्रोकैरियोटिक है और एक यूकैरियोटिक है। तो जिसमें केंद्रक झिल्ली नहीं होगी वो प्रोकैरियोटिक कहलाएंगे, जैसे बैक्टीरिया वगैरह रहते हैं, और जिनमें ये झिल्ली होगी उसको हम क्या कहते हैं, यूकैरियोटिक कहते हैं। तो ये एक आधार बनती है, ठीक है। अब हम इसके कार्य की बात करते हैं केंद्रक के, तो कोशिका की वृद्धि का निर्धारण जो है, कितना ये वृद्धि करेगी, ग्रोथ होगा, वो किस पे डिपेंड करेगा, ये केंद्रक पर करेगा। इसलिए हमने क्या बोला, इसका पूरा जो संचालन है कोशिका का वो कौन कर रहा है, केंद्रक करता है। और कोशिका विभाजन के समय इसकी बहुत मुख्य भूमिका रहती है। और तीसरी बात, राइबोसोम के निर्माण का कार्य भी जो है वो केंद्रक ही संपन्न करता है। तो इस तरीके से ये केंद्रक जो है बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अब इसका एक उदाहरण हम देखेंगे कि इसकी भूमिका किस तरीके से इम्पोर्टेंट है, हम अभी देखेंगे उसको। तो चलिए अब एक एक्सपेरिमेंट जो एक बायोलॉजिस्ट ने किया था उसमें देखते हैं कि कैसे केंद्रक जो है वो गुणों का निर्धारण करता है किसी भी जीव का। तो एक सर्वप्रथम जर्मन बायोलॉजिस्ट हैं जोकिम हैमरलिंग, इन्होंने 1934 में एक समुद्री शैवाल जिसे एसिटाबुलेरिया कहते हैं, इस पर उन्होंने अध्ययन किया था और प्रयोग करके बताया था कि केंद्रक ही जो है वो गुणों का निर्धारण करता है। केंद्रक में जैसे हमने अभी बात की थी ना, गुणसूत्र होते हैं और गुणसूत्र जो है वो ही अनुवांशिक पदार्थ हैं और पीढ़ी दर पीढ़ी जो है वो गुणों को पहुंचाते हैं। तो इसको एक प्रयोग के जरिए देखते हैं, हैमरलिंग ने जो किया था। तो ये एसिटाबुलेरिया जो समुद्री शैवाल है उसके तीन भाग होते हैं, जैसे आप ये पिक्चर में देख रहे हो। टोपी आप देख रहे हो ऊपर में, बीच में डंठल है और नीचे में आधार है। और ये अलग-अलग जाति में अलग-अलग जो है उसकी वो टोपी होती है, किसी में छाते के समान होती है तो किसी में फूल के समान होती है। अब उन्होंने क्या किया, कि एक बार जो है उन्होंने फूल वाले, जैसे फूल जैसे टोपी थी उसका जो समुद्री शैवाल का उन्होंने आधार लिया और छाते वाली टोपी का डंठल लिया, तो उस आधार में उस डंठल को रोप दिया। तो जब अगली जनरेशन आई तो उन्होंने देखा कि उसमें छाते और फूल का जो था वो मिला-जुला रूप था, जो टोपी थी उसकी वो दोनों का मिला-जुला रूप था। अब उन्होंने इसका मतलब निकाला, यानी कि ये एक्सपेरिमेंट जो किया था उसका निष्कर्ष क्या था कि आधार व डंठल में मौजूद कुछ पदार्थ होंगे जो उसके टोपी का, उसके गुणों का जो है वो निर्धारण कर रहे थे। अब उन्होंने फिर से इसकी टोपी को काट दिया, लेकिन जब वो अगली जनरेशन देखा तो उसमें केवल फूल वाली ही टोपी थी। तो तब भी उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि आधार में कुछ ऐसा पदार्थ है, आधार वाले हिस्से में उसके में कुछ ऐसा केंद्रक है, यानी कहना चाहिए, वो ही क्या कर रहा है, उसके गुणों का निर्धारण कर रहा है, उसकी संरचना कैसी होगी निर्धारण कर रहा है। तो इस तरीके से वैज्ञानिकों ने बाद में बताया कि केंद्रक में ही जो है वो किसी भी जीव की कोशिका बनाने की क्षमता रहती है, यानी उसमें वो गुण जो है वो निहित रहते हैं और उसी के ज़रिए ही वो बन सकता है। तो इस तरीके से केंद्रक जो है वो किसी भी कोशिका का क्या रहता है, कंट्रोलर रहता है। कोशिका किस तरीके से कब विभाजन होगा, उसकी वृद्धि क्या होगी, तो पूरा नियंत्रण जो है वो केंद्रक पर होता है। अब एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यानी अंतर्प्रद्रव्यी जालिका की बात करते हैं। तो इसकी जो है खोज पॉटर, क्लाउड, फुलेम ने की थी और इसको टिश्यू कल्चर में खोजा था। ये जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, embryonal cell, egg cell and RBC को छोड़कर बाकी सभी कोशिकाओं में ये पाया जाता है। हमने जैसे पहले भी बात की थी कि ज़रूरी नहीं है कि सारे ऑर्गेनल्स जो हैं वो सभी कोशिकाओं में पाए जाते हैं। तो अभी जैसे हमने ये बात की कि ई आर जो है ये कुछ कोशिकाएं जो है embryonal cell, egg cell and RBC में ये नहीं पाया जाता है, बाकी सारी कोशिकाओं में ये पाया जाता है। अब ये है ई आर जो है वो उसकी जो संरचना है वो झिल्ली युक्त ऐसी नलिकाएं होती हैं और थैले भी होते हैं, यानी छोटे-छोटे थैले के समान संरचना होती है। तो इस तरीके से एक बड़ा जाल बनता है। आप ये केंद्रक के पास जैसे देख रहे हो, ये जालनुमा जो संरचना है वो क्या है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। तो यदि इसको हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में देखते हैं तो ये कहीं पर रफ दिखाई देती है तो कहीं पर ये स्मूथ दिखाई देती है, यानी कहीं पर ये खुरदुरी ई आर दिखाई देती है और कहीं पर ये चिकनी दिखाई देती है। तो जो खुरदरी ई आर है, मतलब अंतःप्रद्रव्यी जालिका है, तो वो क्यों है खुरदुरी, रफ क्यों है? क्योंकि वहाँ पर जो है वो राइबोसोम पाया जाता है और राइबोसोम जो है वो प्रोटीन संश्लेषण का कहना चाहिए वो फैक्ट्री है। तो यहाँ पर जो E R R E R जिसको बोलते हैं, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है, उसमें राइबोसोम होता है और राइबोसोम का क्या काम है? प्रोटीन संश्लेषण का काम है। और दूसरा जो है स्मूथ ई आर है, यानी कि स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है, इसमें राइबोसोम नहीं होता है। ये एस ई आर जो है वो वसा बनाने में मदद करता है। तो इस तरीके से जो यहाँ पर जो ये बनते हैं, प्रोटीन जो बनता है, ये प्रोटीन और वसा जो है वो गोल्जी बॉडी तक पहुंचाया जाता है। और यदि बेसिकली ई आर की बात करते हैं, यानी अंतःप्रद्रव्यी जालिका की बात करते हैं, तो ये जो है साइटोप्लाज्म को सपोर्ट प्रदान करता है, यांत्रिक सहारा प्रदान करता है। और जैसे हमने पहले एंडोसिस मेम्ब्रेन सिस्टम में भी देखा था कि इसका जो है वो कनेक्शन रहता है दूसरे और झिल्ली नुमा जो संरचनाएं रहती हैं उससे होता है। तो इस तरीके से ये पदार्थों का आवागमन में ये जो है वो मदद करती हैं।